यहां वे अपी मज्जित को लेकर जहां काफी घमासान मचाया है वहीं हिंदु पक्षा कहना कि वहां पर शिवलिंग मिलने के पड़ कोड़ ने भी आदेश दे दिया है कि वहां पर CRPF की तैनार्थी कर दीजाए उस यह जगों को सील कर दीजाए वहीं देखने को मिला कि हिं अंडिया के कानून पर पूरी तरीके से बहरोसा है इंशाल्ला कोई भी काम ऐसा नहीं होगा जिससे कि दिल को ठेश पहुंचे या किसी की मजब को तकलीफ मिले इंशाल्ला हर चीज जो होगी कोड़ जो फैसला करेगा हम लोगों को हर तरीके से मनजूर है अगर वहां पर लिकलता है तो जो दिल चाहा वो करा जाएगा मगर जो नहीं लिकलता है तो अपना कोड़ जो भी फैसला करेगा वह हमें मंदूर हम लोगों को सब को मनजूर है और रही बात इसमें भाई-जारा जैंगा वा इंशाल्ला बटने नहीं पाएगा कोई तरीके से नहीं हाल जो भी निर्ले होता है जो भी रिजल्ट आता है उसके हम खुश है जानेंगे कि ग्यान मापीपे आपकी राय क्या है ग्यान मापीपे हमारी राय ये है कि सरकार जो भी क्योंकि पुरानी जहां पर भी मस्जिदें हैं वहां पर मंदर के अपसेज पाए गए हैं तो सरकार को चाहिए अपनी इसपस्टता जो है जो भी है वहां पर चाहे मंदर हो किया लगता है सरकार के आप साथ हैं जी सरकार के साथ है इसलिए हैं क्योंकि सरकार जो निश्वक्ष कर रही है। तो यह ह姓 डेज में इस तरह के مुद्ध चल रहे हैं तो क्या आप सरकार के साथ हैं ग्यान व्यापी पर आपकी क्या रहा है इस समय ग्यान व्यापी का सरकार मुद्दा खड़ा करके जनता का ध्यान भटकाना चाहा रही है इस समय देश में महगाई चरम सीमा पर है बेरुजगारी चरम सीमा पर है इन सारे जनता के इ इस समय जंता जिन से पीडित है उन पर सरकार का कटगर्णे में खड़ी ना हो इसलिए अपना बचाओ करने के लिए तमाम हत्गंडे अपना रही है सरकार हम चाहेंगे ग्यान बापी मज्जित के मुद्ध को सरकार कोट में ले जाए कि जिद्ध्या का मैटर भी कोट से ही सु जाया जाए अगर ऐसा है तो जो समय बद्धा बना हुआ है ज्यान जापी इस पर आपके क्या रहा है देखिए सूरत को अगर कुछ देर के लिए अगर बादल ढग लेते हैं तो ना तो उसकी कोई चमक को कम कर सकता है ना ही उसके प्रकास को और ना ही सूर को रोक सकता है सब्सक्राइब यह रीपे मजज्द की तो घ्यान सब्ध जो वह सणातनी ia आप जानते हैं और इल्म सब्ध जो है मुसलिम्सफ अगर इल्म मजज्ध हो तो विशनिये लेकिन घ्यान ब्यापी मन्दरी हो सकता है बाकि आप समझजदार है तो कंग आ हो ठीक है बिलकुल और का जैसा निर्णा होगा तो मुद्दो को भचकाने के लिए विवाद चला है या कुछ यहां तक कि हम लोग यदि पढ़ें तो हमारी सनातन संस्कृति के लिए कोई और छोर नहीं कि हम कबसे इस धर्म में आए बागी धर्मों के बारे में कोई सोला सौसाल पूर्व में बुच है साव इसा पूर्व तो ऐसे धर्म बने हैं सनातन संस्कृति का कोई को भी मतलब आपके पास है सणातन संस्कृती योगयोगों से चलती आ रही तो हमारे आर्कलाजी डिपाटमेंट में ऐसे तमाम भारत वर्स में तमाम स्ट्रेक्चर हैं जो भारती संसिक्रिती को कहीं न कहीं प्रकासित करते को और रही बात 75 विशूनाद मंदिर के बारे में और ये ज्रमापी मज़ित तो इस ट्रेक्चर देखें अभी पीली भीत हमारा जनपद है बहुत छोटा जनपद है यहां पर अभी मैंने विगत 2017 से प्यास किये एक आर्कलोजी का है दसवी सताबदी के अवशे सित्यादी है एक मोर्ती भी बहां से चोरी हो गई तो रिटिन परमार पत्रा चार अंग्रेजों ने यहां पीली भीत में रसर्च की है लेकिन भारती पुरातत सर्वेक्षनल भाग उससे सर्वे करने एक टीम ने सर्वे किया अप अधिकतर आप देखेंगे सना सर्वे करने एक टीम ने सर्वे किया अपने आख्या रिपोर्ट प्रस्तित की है कि वहां उत्खनन कार किया जा मानी ने संस्कृति मंत्री अर्जुन नाम मेगवाल जी ने भी नर्जेशक को डायरेक्शन दी है ऐसे भारत में तमाम व्यापक रहसे हैं जो सामने आएंगे और अधिकतर आप देखेंगा सनाहतन संस्कृति की हो रही संखेत कर रहे हैं आप जो मुद्दा इस समय जो चल ला है क्या आप इसमें सरकार के साथ हूँ सरकार के साथ बिल्कुल है और देखें देश जो है ना वह संविधान देखना है तो सबसे पहले ही बात यह है कि ज्यान बापी का जो इसमें प्रकंड चल ला है उसके परिपेक्ष में आप यह देखिए कि कि तरह से महाँ पे अगर आप सबूतों के राख्रूबी देखें तो देखें आप पर कमल का फूल मिला है और बहुत सारी चीजह जो की कोर्लेट करते हैं जब चीजों के लिए तो मतब कैसे ना कहें कि अगर मतब जहां जगर दी है कोट में तो किसी तर्थ्यों के अधारत पर दोगी ना तो उसको अगर लेकर चले या और जो भी इसमें का जाएगा तो यह सारी चीजी जो है वह अपने आप इस वरट होते हैंगी जानबापी का जो मुद्दा है क्या यह मुख मुद्दों से भटकाने के लिए सब विबाद हो रहा है क्या हो रहा है इसमें कोई दौराय नहीं है और सम्मिधान को मानना चाहिए जैसा हम जानते है हैं सब्सक्राइब हो और हमारे लिए सर्वो परीवी है सम्मिदान मेरे नाप जितिन सिंग है यह बताइए कि यह ज्यानबापी यह मुद्द चल रहा है उस पर आपकी क्या राएं ज्यानबापी केबल महंगाई और रोजगार और इन सब को भटकाने के लिए इन्होंने आपके नहीं तो मुसल्मान कब आए राज तंत्र था अभी राज तंत्र नहीं है केवाल एक लोगतंत्र है और लोगतंत्र के हिसाब से यह नहीं चला सकते पर यह चला रहें केवल यह इंदर उदर के मुद्दों के बटकाने के लिए और क्या आप मानने बिलकुल लेबल पर देखे रोजाना आई दिने ऐसे मुद्दे को ले आते जिसमें जो आप क्राइम नहीं होगा वहां से क्राइम क्रीट हो और वी लोग में साइट नहीं है मैं उनसे जानने चाहिए मेरा नाम विश्व है यह पताइए ग्यान वापी जो मुद्दा चल रहा है क्या र करना। यहां तो कमा सारी बातने करना मीं चाहिए मां अप्राइब दैक वह हो सकता आए कि जिस तरीके से और बलदिया जा रहा ही मिल्कुत प्रप्षण इन सब चीजों को प्राप्त तो आप सरकार के साथ है और और वहीं मैं कहूंगा कि यह और गलत का फैसला करने के लिए मैं कुई जज नहीं हूं लेकिन जो चीज समाज में फिलाल जो पनब रही है वह अच्छी नहीं है और भी लोग में साथ में मौजूद है क्या नाम आपका भीयत चरागवास ने इसमें ग्यान व्यापी जो मुद्दा चल रहा है क्या रहा है आपकी इस चीज पर मज्जित का मंदिर है महां का मंदिर था है और रहेगा किस इसमें व्यामास चाहिए बड़ीा की तो मीरां कर यह लोग वाओं की सोच है आप आप माही किसे सरकार में कित्री चछिंगा परले क्या था अब क्या है सरकार के साथ सब्सक्राइब कर दो जैसा कि आपने देखा कि काफी लोगों से मेरी बात चीतुरी सभी ने अपनी अपनी राय की अलिए से नुजवर्ट इंडिया के लिए आकस कुमात